नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी भाइयों बहनों का आपके अपने online YouTube channel Agri Guruji's AGT में। दोस्तों आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं पैडी क्रॉप वन लाइनर के बारे में, और इसका पहला पार्ट जो था उसमें हम लोगों ने वीट क्रॉप के बारे में कंप्लीट डिस्कशन किया था। और जैसा आप लोग देख पा रहे हैं वरदान क्लास है सभी कृषि परीक्षाओं के लिए। वरदान क्लास हमने नाम क्यों रखा है, क्योंकि इसमें क्रॉप से बनने वाले किसी भी प्रश्नों को छोड़ा नहीं गया है। अगर आपने पहला पार्ट अभी तक नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से जाकर के ईजिली आप लोग देख सकते हैं, नहीं तो प्लेलिस्ट भी विजिट कर सकते हैं। और आपको एक मेन बात बता दूं स्टार्ट में ही, जो भी भाई बहन अभी फ़िलहाल तक जुड़े हुए हैं वो लोग इसको देख पाएंगे। उसके बाद यह वीडियो मेंबर्स ओनली कर दिया जाएगा, उसके बाद आप लोगों को मेंबरशिप लेना पड़ेगा तभी ये देख पाएंगे। तो इसलिए आपके सगे संबंधी जानने वाले जितने भी हैं एग्रीकल्चर की तैयारी कर रहे हैं तो उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइएगा, अन्यथा उन्हें भी फिर मेंबरशिप लेना पड़ेगा इसको देखने के लिए। और ऐसा क्लास आपको कहीं भी पूरे यूट्यूब, पूरे एग्रीकल्चर के इतिहास में नहीं मिलेगा सिवाय एग्रीकल्चर एजीटी चैनल के। चलिए स्टार्ट करेंगे भाइयों session all important fact of paddy crop that it is very important session. और हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन और आंसर के रूप में। और पहला फैक्ट हमारा जो है यह है गोल्डन राइस। गोल्डन राइस के जनक या फादर कौन है, तो डॉक्टर इंगो पॉट्रिकस हैं। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है हाइब्रिड राइस, तो इसके जनक या इसके फादर कौन हैं, युआन लोंग पिंग, इन्हें शॉर्ट में वाई एल पिंग महोदय भी कहा जाता है। Next super rice, father of super rice, या फिर ये भी पूछ सकता है कि सुपर राइस किसने डेवलप किया था, तो डॉक्टर जी एच खुश। ठीक है, आगे बात करेंगे डेपोग सीडलिंग किससे संबंधित है, तो यह राइस के सीडलिंग से संबंधित होता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करके क्रॉप को हम लोग शुरू करने वाले हैं। कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जिनके बारे में हम लोग देखेंगे, तो नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसे एन आर आर आई कहते हैं, इस यह कहाँ पर स्थित है, तो कटक उड़ीसा में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई, तो 1946 में इसकी स्थापना करी गई थी। आगे बात करेंगे Indian Institute of Rice Research जिसे शॉर्ट में आई I H R R कहते हैं। ठीक है, यह कहाँ पर है, तो Hyderabad. IRRI South Asia Regional Centre कहाँ पर है, तो यह वाराणसी में। और कब स्थापित किया गया, तो 2018 में। याद रखिएगा ये जो इरी का साउथ एशिया रीजनल सेंटर की बात कर रहा है, न कि इरी की बात कर रहा है, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात नहीं कर रहा है। यह इरी के साउथ एशिया रीजनल सेंटर इसका कहाँ पर है, अर्थात I S A R C कहाँ पर है, तो यह वाराणसी में है और 2018 में इसे स्थापित किया गया था। कंफ्यूज होते हैं आप लोग बहुत जल्दी, इसलिए हमने कहा कि आपको बता दें। ठीक है, आगे है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसे हम लोग इरी कहते हैं, तो यह कहाँ पर है, इसका मुख्यालय या कहाँ पर स्थित है, तो लॉस बेनोस फिलीपींस मनीला में यह है। बिल्कुल कब स्थापित किया गया इसे इरी को, तो 1960 में इरी को इस्टेब्लिश किया गया था।
आगे बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इंसेक्ट हैं और इनके बारे में साइंटिफिक नेम है उस इंसेक्ट का जो हमारा पैडी क्रॉप से रिलेटेड है। और बिल्कुल बड़ा देख करके भागिएगा नहीं, इन सबको प्रोनाउंसिएट करने का मैं एक रामबाण तरीका आपको दूंगा जिससे आप किसी भी कितने भी लंबे शब्द को आसानी से बोल लेंगे। पहला है yellow stem borer, important insect है ये। तो येलो स्टेम बोरर जो होता है इसका नाम क्या होता है? तो बिल्कुल सिर्फोफेगा, ठीक है, सिर्फोफेगा इंसर्टुलास, ठीक है। किसी भी शब्द को आप लोग दो भागों में, तीन भागों में तोड़ करके पढ़ा करिए। सिर्फोफेगस फेगा इंसर्टुला क्या है? Yellow stem borer. आगे बात करें राइस गाल मिज, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, आईसीआर में पूछा हुआ है। तो यह क्या है? तो ओर्सियोलिया ओराइजी इसका साइंटिफिक नेम है। Next one green leaf hopper, जिसे जी एल एच शॉर्ट में कहा जाता है, इसका नाम क्या होता है? तो निफोटेट्रिक्स निग्रोपिक्टस, ठीक है। यह किसका नाम है साइंटिफिक नेम? तो ग्रीन लीफ हॉपर का। आगे बात करेंगे वाइट बैक्ड प्लांट हॉपर, जिसे शॉर्ट में हम लोग डब्ल्यू बी पी एच कहते हैं, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है सोगाटेला फर्सीफेरा। देखिए दो भागों में बांट लेंगे आप लोग, इजीली प्रोनाउंसिएट कर लेंगे, सोगाटेला फर्सीफेरा, ठीक ना। आगे बात करेंगे ब्राउन प्लांट हॉपर, जिसे बी पी एच शॉर्ट में कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? तो नीला परवाटा ल्यूजेंस, ठीक है, नील परवाटा या नीला परवाटा ल्यूजेंस इसका नाम है ब्राउन प्लांट हॉपर का। अगला है rice case worm, most important है, यह भी प्रश्न पूछा है। तो इसका क्या नाम होता है? तो निम्फुला डीपंक्टेलिस, ठीक है, डीपंक्टेलिस होता है किसका? राइस केस वर्म का साइंटिफिक नेम। अगला है मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट का इसे वेरी इंपॉर्टेंट कहा जा सकता है, राइस हिस्पा। राइस हिस्पा का जो साइंटिफिक नेम होता है वो क्या होता है? डिक्लोडिस्पा अर्मिजेरा। नेक्स्ट वन है हमारा राइस थ्रिप्स, इसका क्या नाम है? तो इसे हम लोग देखिए कैसे प्रोनाउंसिएट करते हैं, स्टेनोकाइटोट्रिप्स, स्टेनोकाइटोट्रिप्स बायोफॉर्मिस, ठीक है, या बी फॉर्मिस या बाईफॉर्मिस इसे हम लोग कहते हैं, ठीक ना। आगे चलेंगे हम लोग, राइस ग्रास हॉपर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो इसका नाम क्या होता है? हाइरोग्लाइफस बैनियन। हाइरोग्लाइफस बैनियन होता है राइस ग्रास हॉपर का नाम, और यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। राइस लीफ रोलर, इसका क्या नाम होता है? तो इसका नाम होता है नेफेलोक्रोसिस मेंडिनालिस, ठीक है, निफेलोक्रोसिस मेंडिनालिस, ठीक ना। आगे अब हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना सेशन, और जो भी भाई बहन अभी तक नहीं हैं उन तक आप लोग video को शेयर करिए, video को पहुंचाइएगा तो और भी मज़ा आएगा, ठीक ना। फटाफट कमेंट करिए, स्टार्ट किया जाए।
चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, what is the botanical name of paddy? बिल्कुल ओराइजा सटाइवा। हम लोग थोड़ा सा तेज़ गति से चलेंगे। फैमिली ऑफ राइस क्या है? तो ग्रेमिनी, जिसे पोएसी कहा जाता है। What is the origin of paddy? Paddy का जो ओरिजिन है वो क्या है? इंडो म्यांमार रीजन या फिर साउथ ईस्ट एशिया, ठीक ना। आगे बात करेंगे, what is the seed rate seeds of paddy, अर्थात पैडी के सीड को क्या कहा जाता है? तो पैडी के सीड को कैरियोप्सिस कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा, what is the inflorescence of paddy called? जो पैडी का इन्फ्लोरेसेंस होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे पेनिकल कहा जाता है। हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा, लास्ट तक बने रहिएगा। What is the, और ये मान के चलिए कि पूरे एग्रीकल्चर के इतिहास में ऐसा सेशन आपको नहीं मिला होगा, ये एग्री गुरुजी का वादा है। What is the chromosome number in paddy? तो बिल्कुल two N is equal to twenty four. और what is the test weight of rice? जो टेस्ट वेट होता है राइस का वो कितना होता है? तो वो 25 ग्राम होता है। अगर वहीं आपसे पूछ दे कि what is the test weight of basmati rice, तो बासमती राइस का 21 ग्राम टेस्ट वेट होता है। आगे बात करेंगे, what percentage of protein is in white rice? जो वाइट राइस है इसमें प्रोटीन का परसेंट कितना होता है? तो 6 से 7% प्रोटीन वाइट राइस में पाई जाती है। और अगर बात कर ले what percentage of protein is in unmilled, अर्थात ब्राउन राइस, अनमाइल्ड राइस को ब्राउन राइस भी कहा जाता है, तो इसमें जो प्रोटीन कंटेंट हमारा होता है वो 7.9% होता है, ठीक है ना। आगे चलेंगे, what percentage of fat is in rice? जो फैट का परसेंट है वो राइस में कितना होता है? तो 2 से 2.5% फैट पाया जाता है। Next, what is the percentage of carbohydrate in rice? Rice में कार्बोहाइड्रेट की जो क्वांटिटी होती है या परसेंटेज होता है वो 77 टू 79% होता है, ठीक ना। मैं हिंदी में इसलिए चल रहा हूँ कि जो भी भाई बहन इंग्लिश वाले हैं वो समझ जा रहे होंगे, हिंदी वाले बहुत भाई बहन हैं हमारे, तो वो लोग भी समझते हुए चलेंगे, ठीक ना। आगे बात करेंगे, which state is the largest producer of paddy? बिल्कुल राइट आंसर होगा, प्रोड्यूसर की बात कर रहा है, वेस्ट बंगाल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? और समन बोरो तीनों सीजन में लिया जाता है, तो बिल्कुल आगे हम लोग इसके बारे में भी डीपली बात करेंगे। और वही प्रश्न है, which state is most productive of paddy? उत्पादन और उत्पादकता, ठीक ना, ये इंपॉर्टेंट रहता है। तो जो प्रोडक्टिविटी है अर्थात उत्पादकता है यह पंजाब की हाई है और प्रोडक्शन वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा होता है। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है भाइयों। What is the first mutant variety of paddy? तो पैडी की पहली म्यूटेंट वेराइटी कौन सी थी? और यह बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, जगन्नाथ राइट आंसर हो जाएगा। Next one, what is the responsible gene for dwarfness in paddy? तो पैडी में ड्वार्फनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन कौन सा है? डी जी वो जीन, यह रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? तो ड्वार्फनेस इन पैडी।
ठीक है, नेक्स्ट वन की बात करेंगे, which is the only paddies hybrid variety developed by private institute. तो बिल्कुल आपको पता होगा P H B seventy one जो हाई हाइब्रिड राइस की वेराइटी है यह प्राइवेट इंस्टीट्यूट के द्वारा बिल्कुल डेवलप की गई है। आगे बात करेंगे golden rice is rich in, important question, जो गोल्डन राइस होता है यह बीटा कैरोटीन इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है और यह रिच सोर्स होता है किसका, विटामिन ए का, ठीक ना। आगे बात करेंगे what are the characteristic of golden rice developed at I A R I institute, ठीक ना। कह रहा है कि जो हमारा गोल्डन राइस डेवलप किया गया है किसके द्वारा, आई ए आर आई के द्वारा, इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तो इसका एक मेन कैरेक्टर है क्या, एक्सेस ऑफ विटामिन ए, ठीक ना। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, what is the protein of paddy called, अर्थात पैडी के प्रोटीन को क्या कहा जाता है, तो paddy's protein is called as oryzenin, ठीक है। गेहूं के प्रोटीन को क्या कहते हैं, तो ग्लूटीन कहते हैं। तो ये सभी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं, आप लोग जो भी इंपॉर्टेंट लगता है उसको नोट डाउन ज़रूर किया करिए, ठीक ना। ठीक है, चलेंगे आगे हम लोग। थोड़ा सा बीच में भाइयों कंटिन्यू बोलने में दिक्कत होती है, इसलिए दो चार सेकंड का रेस्ट ज़रूरी हो जाता है। Where was the method of preparing the nursery of paddy was introduced. Nursery जो धान की है वो लगाने की जो मेथड है वो कहाँ से इंट्रोड्यूस हुआ, तो यह ईरी फिलीपींस के द्वारा डेवलप किया गया है। बात करेंगे how many days prepared are prepared in the Depog method to transfer the plant from the nursery to field. कितने दिन लग जाते हैं डेपोग विधि से जो नर्सरी हम लोग पौधे को तैयार करते हैं वह रोपाई के लिए तैयार होने में उसे कितना दिन लगता है, तो ग्यारह से चौदह दिन और कहीं-कहीं बारह दिन भी आपको देखने को मिलता है। आगे आपका important question, sowing time of Aus paddy, जो ऑस पैडी है यह अप्रैल मई में बोई जाती है, जो अमन पैडी है यह कब बोया जाता है, तो जून जुलाई में, और जो हमारा बोरो है यह नवंबर दिसंबर, बोरो को स्प्रिंग सीजन पैडी भी कहा जाता है, याद रखिएगा। अमन कब आता है किसान को, देखिए यहाँ से याद करने का एक इंपॉर्टेंट ट्रिक बता दें, जो औस है तो इससे हम लोग याद रखेंगे, औस मतलब अप्रैल, अप्रैल, ठीक है, अप्रैल ए से ए मिलाएंगे। अभी दूसरा जो अमन है इसे कहेंगे ए जे, ठीक है, ए ए औस अप्रैल मई। जो अमन है, किसान को अमन कब मिलता है, तो जब उसकी गेहूं की फसल कट जाती है, इनकम हो जाती है, तो उसे अमन चैन शांति मिल जाती है। तो अमन पैडी कब होगी, फसल कट जाती है मार्च अप्रैल में, और मई जून में वह बिल्कुल इंजॉय के साथ अपने बारिश के सीज़न के साथ धान की बेहन को अर्थात धान का जो नर्सरी वगैरह होता है उसको ग्रो करता है। तो अमन हमारा जून जुलाई हो जाएगा। और बोरो कब होगा, तो नवंबर दिसंबर, इसे स्प्रिंग सीजन राइस भी कहा जाता है। बात करेंगे लॉगिंग डजेंट ऑकर्स इन, तो लॉगिंग किसमें नहीं होता है, तो जापानिका राइस में लॉगिंग इज डजेंट अकर, ठीक है। आगे बात करेंगे how much seed rate in kept in the broadcasting method of paddy, वेरी इंपॉर्टेंट जो सीड रेट होता है पैडी के ब्रॉडकास्टिंग मेथड के लिए वो कितना होता है? तो बिल्कुल हंड्रेड के जी प्रति हेक्टेयर होता है। किसके लिए? तो ब्रॉडकास्टिंग मेथड से बुआई करने के लिए। किसका? तो पैडी का, ठीक ना। चलेंगे आगे, बात करेंगे how much seed rate is kept in paddy drilling method. जो ड्रिलिंग मेथड होता है उसके लिए कितने सीड रेट की आवश्यकता होती है? तो 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ठीक है। अगला प्रश्न है how much hybrid paddy seed rate is kept. तो हाइब्रिड जो पैडी होती है उसके लिए सीड रेट कितनी होती है? तो 15 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। और वहीं बात करेंगे how much is the paddy seed rate kept in Depog method. It is very important question for your all agri examination. जो डेपोग मेथड होती है इसमें सीड रेट कितना रखा जाता है? तो डेढ़ सौ, डेढ़, डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर इसमें सीड रेट को रखा जाता है, ठीक ना भाइयों। चलेंगे आगे, बात करेंगे how much paddy seed rate is kept in Shri method. जो श्री मेथड है इसका पूरा नाम होता है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन। तो इसमें जो सीड रेट रखा जाता है वो कितना रखा जाता है? तो वो हमारा पाँच से आठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, या फिर इसे हम लोग दो किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है the Jaya variety of paddy was developed by whom. Most important question है भाइयों कि जया वेराइटी जो है पैडी का यह किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो यह डॉक्टर शास्त्री के द्वारा कब किया गया? तो 1968 में किया गया था, ठीक ना। अगला प्रश्न है which variety of paddy can be grown in rabi and kharif season. It is most important question भाइयों। विच वेराइटी, कौन सी वेराइटी है पैडी की जिसे रबी और खरीफ सीजन में कैन बी ग्रो, ग्रो किया जा सकता है? तो वो राजेश्वरी और हिमा यह पैडी की ऐसी वेराइटीज़ हैं जिन्हें कब, तो रबी और खरीफ सीजन में ग्रो किया जा सकता है। आगे बात करेंगे which herbicide is used most commonly in paddy field. तो कौन सा हर्बिसाइड है जिसे मोस्ट कॉमनली रूप से पैडी के खेत में यूज़ में लाया जाता है? तो दैट इज़ प्रोपानिल, जिसे स्टॉर्म एफ थर्टी फोर के नाम से भी जानते हैं, ठीक ना। आगे बात करेंगे हम लोग, अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है हुल इज कम्बिनेशन ऑफ. जो हुल होता है यह किसका कम्बिनेशन होता है? यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यह लीमा और पैलिया टुगेदर कंबाइंड जो रहते हैं जब, तो उसे हुल कहा जाता है। Rice is a type of plant. तो राइस कैस किस प्रकार का पौधा है? तो यह self pollinated and short day plant. कैसा है राइस? तो स्वपरागित है और इसे अल्प प्रकाश अवधि की आवश्यकता होती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे what is the full name of Shri, मैंने ऊपर आपको बताया सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, ठीक ना। अगला प्रश्न है वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न भाइयों कि who was developed Shri method of rice cultivation in 1983 at Madagascar. किसने श्री मेथड को डेवलप किया था? जो राइस के कल्टीवेशन का श्री मेथड है इसे मेडागास्कर में उन्नीस सौ तिरासी में किसने डेवलप किया? तो याद रखिएगा French Jesuit father Henri de Laulanié ने डेवलप किया था श्री मेथड को, ठीक ना। आगे बात करेंगे nursery area required in rice for transplanting in one hectare. जो नर्सरी की एरिया रिक्वायरमेंट होती है वो एक हेक्टेयर में ट्रांसप्लांटिंग के लिए वो कितने नर्सरी की आवश्यकता होती है, तो एक हज़ार मीटर स्क्वायर, ठीक ना। चलेंगे आगे और बात करेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। The nursery area required in rice for transplanting in one hectare in Depog method. जो डेपोग मेथड से हम लोग नर्सरी ग्रो करते हैं एक हेक्टेयर की ट्रांसप्लांटिंग के लिए कितने नर्सरी की आवश्यकता होती है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और सही जवाब क्या हो जाएगा, 25 से 30 metre square. Very important question. Depog method के लिए नर्सरी की आवश्यकता तो बिल्कुल 25 से 30 मीटर स्क्वायर सही जवाब होगा हमारा। और वहीं हम लोग चलेंगे आगे और बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है hydrothermal treatment of rice grains before milling. जो हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट किया जाता है राइस के ग्रेन का माइलिंग के पहले, उसे क्या कहा जाता है, तो उसे पैराबोलिंग कहा जाता है। और यह पैराबोलिंग आपके यूपी कैटेट में भी पूछा हुआ है, आईसीआर के एग्जाम में भी आया है। तो मैं चाहूँगा कि इसका स्क्रीनशॉट लेके आप लोग रखिए, ठीक है। चलेंगे आगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। Parboiling of rice conserve which vitamin. जो पैराबोलिंग होती है यह किस विटामिन को रक्षित करती है, तो यह विटामिन बी ट्वेल्व का कंजर्व करती है, उसे संरक्षित करती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे main objective of puddling in rice cultivation. जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है पडलिंग का वो क्या होता है, तो इसके मेन ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत control weeds, reduce water losses and increase nutrient availability. ये मेन ऑब्जेक्टिव होता है किसका, तो पडलिंग का in rice cultivation. Next one की बात करेंगे main objective of bussing in rice cultivation. Bussing most important question. जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है ब्यूसनिंग का राइस के कल्टीवेशन में वह क्या होता है, तो खरपतवारों को नियंत्रित करना, control weeds, increase soil aeration, मृदा में वायु, वायु, मृदा में वायु संचार को बढ़ाना और जो ऑप्टिमाइज क्रॉप स्टैंडिंग, यह सभी जो होते हैं यह किसके ऑब्जेक्टिव हैं, तो यह ब्यूसनिंग के ऑब्जेक्टिव होते हैं। आगे बात करेंगे the gas emitted from rice field is very important, methane, जिसका केमिकल फार्मूला होता है सी एच फोर, ठीक ना। Highest nitrogen losses in rice field by, तो जो हाईएस्ट नाइट्रोजन का लॉस होता है राइस के फील्ड में वह किस प्रक्रिया के द्वारा, तो वह प्रक्रिया डिनाइट्रिफिकेशन होती है।
Anaerobic environment in rice soil is responsible for gaseous losses of fertilizer nitrogen by, तो जो गैसियस रूप में नाइट्रोजन का लॉस होता है वह अनएरोबिक इन्वायरमेंट में वह किस प्रक्रिया के द्वारा, तो डीनाइट्रिफिकेशन के प्रोसेस के द्वारा होता है। आगे बात करेंगे which nitrogen fertilizer suitable for rice cultivation, most important question. Nitrogen fertilizer की बात कर रहा है, कौन सा नाइट्रोजन फर्टिलाइजर सुटेबल है राइस के कल्टीवेशन के लिए, तो वो हमारा अमोनियम सल्फेट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे suitable bio fertilizer for rice field. जो सुटेबल बायो फर्टिलाइजर है भाइयों राइस फील्ड के लिए, धान की खेती के लिए, धान के खेत के लिए, वह कौन सा है, तो वह हमारा एजोला होता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे, बिल्कुल ठीक है भाइयों, बात करेंगे first hybrid variety of rice developed by using बिल्कुल साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी। मेरे भाइयों कहीं भी नहीं मिलेगा इस टाइप का क्वेश्चन, आपको मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं। तो बिल्कुल आप लोग साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी को पकड़िएगा और यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो first hybrid variety of rice developed by using cytoplasmic male sterility, जो पहली हाइब्रिड वेराइटी थी धान की, वह साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी के द्वारा डेवलप किया गया, इसके उपयोग के द्वारा डेवलप किया गया। कहाँ पर, तो चाइना में। और कब किया गया था, तो 1970 में किया गया था। इसे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में हम डालेंगे, ठीक ना। आगे बात करेंगे the rice variety called miracle rice in world, very important question. जो विश्व में मिरेकल राइस के रूप में जानी जाती है वो I R आठ है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। और जो भारत में which rice variety known miracle rice in India, तो भारत में जो मिरेकल राइस के रूप में जानी जाती है वो जया वेराइटी हमारी जानी जाती है। तो ये दोनों प्रश्न आपके लिए बेहद खास रहने वाले हैं आपके किसी भी एग्रीकल्चर के एग्जाम के लिए, मोस्टली आईसीआर और upcatetbhuicarpaddycrop का जो आगामी एग्जाम है। Most critical stage for water in rice cultivation, तो जो धान के लिए क्रिटिकल स्टेज होता है इरिगेशन का, वो बूटिंग स्टेज होता है। बिल्कुल चलेंगे आगे, बात करेंगे solar radiation required for better yield of rice. कितने सोलर रेडिएशन की आवश्यकता होती है बेटर यील्ड करने के लिए, किसका, तो राइस का, तो 500 से 700 कैलोरी सेंटीमीटर स्क्वायर प्रतिदिन की आवश्यकता होती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे rice crop required how much rainfall for better yield, तो जो रेनफॉल की आवश्यकता होती है राइस क्रॉप के लिए वो 100 से 150 सेंटीमीटर होता है। आगे बात करेंगे भाइयों indica sub species of Oryza sativa, rice is grown in, तो जो इंडिका राइस है यह कहाँ पर ग्रो करी जाती है, तो यह इंडिया में, इंडिका इंडिया याद रखिएगा इंडिया में। और वहीं अगर बात करें japonica rice is grown in, तो japonica Japan, indica India, japonica Japan. और चलेंगे आगे javanica sub species of Oryza sativa, wild species है यह कौन सी जवानिका, यह कहाँ ग्रो करी जाती है, तो यह इंडोनेशिया में ग्रो की जाती है। और ये तीन के तीनों जो हैं आपसे इंपॉर्टेंट रूप में पूछे जा सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा छोटा करने का प्रयास कर रहा हूँ जिससे आप सभी भाई स्क्रीनशॉट ले सकें।
ठीक है, चलेंगे आगे हम लोग। आगे बात करेंगे which rice variety suitable for water logged condition. तो कौन सी राइस की वैरायटी है जो वाटर लॉग्ड कंडीशन के लिए सुटेबल होती है? तो जलमग्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी, ठीक ना। आगे चलेंगे, salinity tolerant variety of rice कौन सी है? तो जो हमारी लूनी श्री और I R आठ है, जो विश्व में मिरेकल धान के रूप में जानी जाती है, और लूनी श्री, ये दोनों कैसी हैं? तो सैलिनिटी टॉलरेंट वेराइटी है किसकी? राइस क्रॉप की, ठीक ना। आगे बात करेंगे which variety of rice best for direct sowing, जो सीधी बुआई होती है उसके लिए राइस की कौन सी वेराइटी सूटेबल है? तो वो बाला और कावेरी, ऐसी दो वेराइटीज़ हैं जो सीधे या डायरेक्ट सोविंग के लिए बिल्कुल जानी जाती हैं, ठीक ना। आगे बात करेंगे fertiliser required for rice field, N P K और जेड, जेड का मतलब जिंक है यहाँ पर, तो कितना? तो one twenty is to sixty is to forty is to पच्चीस, जिसे एक सौ बीस संबंधे साठ संबंधे चालीस संबंधे पच्चीस, अर्थात एक सौ बीस भाग नाइट्रोजन, फास्फोरस साठ, पोटास चालीस और जिंक जो होता है ये पच्चीस। ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है कॉम्बिनेशन, ठीक ना। आगे बात करेंगे akochi disease of rice due to, जो धान का अकोची डिजीज होता है यह किसके कारण होता है? तो यह एच टू एस टॉक्सिसिटी के कारण होता है, ठीक ना। अगला प्रश्न है para and Utera cropping system is closely related to, और यह बहुत महत्वपूर्ण है। जो पैरा और उतेरा क्रॉपिंग सिस्टम है यह किस में यूज़ में लाया जाता है? तो यह राइस में यूज़ में लाया जाता है। अगला है which are killer disease of rice, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जो किलर डिजीज ऑफ राइस है वो कौन सा है, इंपॉर्टेंट है, तो बैक्टीरियल ब्लाइट और टुंगरू वायरस, इसे किलर डिजीज़ की संज्ञा दी जाती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे Khaira disease mainly in nursery of rice due to deficiency of, first reported by Y L Nene उन्नीस सौ छाछठ पंतनगर। आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ से दो तीन क्वेश्चन को क्लियर करिए। खैरा डिजीज़ किस में होता है? तो मेनली यह नर्सरी में लग जाता है, ठीक है, बड़े में भी लगता है बट मेनली नर्सरी में लगता है। किसके कारण लगता है? तो यह जिंक की कमी के कारण लगता है, ठीक ना। फर्स्ट रिपोर्ट किसने किया था खैरा रोग को? तो यह वाई एल नीने ने किया था। कब किया था? उन्नीस सौ छाछठ में। कहाँ किया था? तो पंतनगर में किया था, ठीक ना भाइयों। तो इसको आप लोग भूलिएगा नहीं। और किस वेराइटी में किया था? तो I R आठ में, ठीक ना। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारा चीज़ समझ में आ गया होगा बेहतर ढंग से।
अगला प्रश्न है white eye of rice is due to the deficiency of, मैंने कई बार इसको बताया भी था, और जो वाइट आई होता है यह आयरन की कमी के कारण होता है। अगला प्रश्न है Lunisri is a variety of, तो ये लूनीश्री किसकी वेराइटी है, इंपॉर्टेंट रहेगा, तो यह सुपर राइस की वेराइटी है, यह सैलिनिटी टॉलरेंट भी होती है, ठीक ना। आगे चलेंगे और बात करेंगे the crop which prefer ammoniacal form of nitrogen, तो वह राइस है जो नाइट्रोजन के अमोनिकल फॉर्म को प्रेफर करती है। अगला प्रश्न है widely used nitrogenous fertilizer in rice, तो कौन सा है, तो अमोनियम सल्फेट, यह ऐसा नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है जो वाइडली यूज किया जाता है कहाँ पर, तो राइस के फील्ड में, अर्थात फर्टिलाइजर के रूप में अमोनियम सल्फेट कैसा है, तो नाइट्रोजनस है, याद रखिएगा। अगला है हमारा the nitrogen fixing bacteria found on root surface of rice, तो जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो surface of rice root surface पर पाई जाती हैं वो कौन सी है, तो बिल्कुल एजोस्पाइरिलम, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपके लिए। अगला है oldest N fertilizer best for top dressing in rice, जो ओल्डेस्ट नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है जो टॉप ड्रेसिंग के लिए बेस्ट होता है वो कौन सा है, तो अमोनियम सल्फेट। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है अमोनियम सल्फेट में, तो 20.6% नाइट्रोजन और 24.2% सल्फर पाया जाता है, ठीक ना, याद रखिएगा। आगे बात करेंगे the best fertilizer for top dressing in rice, तो अमोनियम सल्फेट है। और gas emitted from rice field, तो राइस के फील्ड में कौन सी गैस निकलती है, सी एच फोर, जिसे मेथेन कहा जाता है। आगे बात करेंगे हम लोग वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाइयों, in rice depok seedling are ready for transplanting, तो हमने अभी डिस्कशन किया ऊपर, 11 से 14 दिन में तैयार हो जाती है डेपोक विधि से नर्सरी। और under Shri method rice plant is transplanted at, तो 10 से 12 दिन। डी एस का मतलब होता है डे आफ्टर सोविंग, ठीक ना। आगे बात करेंगे तो seedling ready for transplanting in depok method twelfth day, और normally rice plant is transplanted at, जो नॉर्मली राइस का हमारा नर्सरी होता है उसे हम लोग कितने दिन के बाद ट्रांसप्लांट करते हैं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा, तो 21 से 25 दिन कब सो, सोविंग करने के, ठीक ना। तो 21 से 25 दिन के बाद जो नर्सरी होती है वो रोपाई के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती है। आगे बात करेंगे nitrogen use efficiency in rice is around, जो नाइट्रोजन यूज इफिशियंसी होती है राइस में वो कितना होता है, तो 30 से 40% होता है, और ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न रहने वाला है आपके लिए। आगे बात करेंगे polish percent of rice, very important है ये, तो पॉलिश परसेंट जो होता है यह 2% के लगभग पाया जाता है किसमें, तो राइस में। तो ये दोनों प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं।
ठीक है भाइयों, चलेंगे आगे, बात करेंगे hulling percent of rice, most important. तो हुलिंग परसेंट जो होता है वो सत्तर से पचहत्तर परसेंट होता है राइस में। आगे बात करेंगे how much percent rice grown out of Asia, तो एशिया में कितने परसेंट राइस ग्रोन आउट किया जाता है, तो यह केवल दस परसेंट ग्रोन आउट किया जाता है। अगला है हमारा the nursery area required for providing seedling for transplanting one hectare rice. हमने बात किया एक हज़ार मीटर स्क्वायर या एक बटे दस हेक्टेयर भी इसे कहा जाता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे isolation distance for self pollinated crop, जैसे राइस हो गया, वीट हो गया, जो स्वपरागित फसलें हैं उनके लिए जो पृथक्करण दूरी आइसोलेशन डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, तो वो तीन मीटर होता है। आगे बात करेंगे in low land rice fertilizer is applied in, very important question है ये क्वेश्चन आपके उसमें भी आया हुआ था, शायद यूपीपीएससी में भी ये पूछा हुआ था, तो वो प्रश्न मैंने पहले भी सॉल्व करवाया है। एक ऑक्सीडाइज जोन होता है, एक रिड्यूस्ड जोन होता है, तो यह केवल रिड्यूस्ड जोन में ही यूज़ करना चाहिए। कौन सा, लो लैंड राइस फर्टिलाइज़र जो होता है वो रिड्यूस्ड जोन में देना चाहिए। आगे बात करेंगे cardinal temperature for good rice crop growth, जो कार्डिनल टेम्परेचर होता है वो अच्छे राइस क्रॉप के वृद्धि के लिए वो तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस होता है। आगे बात करेंगे best pH for cultivation of rice, तो जो बेस्ट पीएच है वो चार से छः होता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे puddler and puddling is related to, आपको पता होगा पडलिंग जिसे पलेवा लगाना कहते हैं, तो धान की खेती में लगाया जाता है, किसके द्वारा, तो पडलर के द्वारा, राइस हो जाएगा। आगे बात करेंगे एसिड टॉलरेंट क्रॉप कौन सी है, तो राइस है हमारी कैसी, एसिड टॉलरेंट क्रॉप। आगे बात करेंगे most prominent cropping pattern of rice in India, तो जो मोस्ट प्रोमिनेंट क्रॉपिंग पैटर्न है वो राइस और वीट का है और यह आईसीआर में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक ना। आगे बात करेंगे Depog method is most commonly prevalent in, तो जो डेपोग मेथड है यह कॉमनली रूप से कहाँ पर यूज़ में लाया जाता है, तो फिलीपींस में। और आगे बात करेंगे the tillage implement most suitable for rice cultivation is, जो टिलेज इम्प्लीमेंट है या मशीनरी है टिलेज वाली, उसे मुख्य रूप से कहाँ पर यूज़ में लाया जाता है राइस कल्टीवेशन के लिए, कौन सा है वो यंत्र, तो वो पावर टिलर होता है, ठीक ना। इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी आपके एग्जाम के लिए। और आगे बात करेंगे, थोड़ा सा कंटिन्यू बोलने में ना दिक्कत होने लगती है भाइयों, बट कोई नहीं, आपके लिए सब जायज़ है। The best system of rice culture is, जो राइस कल्चर है बेस्ट सिस्टम राइस कल्चर का क्या है, तो वो होता है ट्रांसप्लांटिंग, ठीक ना। आगे बात करेंगे the normal ratio of rice paddy, जो चावल और धान का रेशियो होता है वह क्या होता है? तो वह दो बट्टे तीन होता है। आगे बात करेंगे chlasmogamy was found in most important भाइयों कैस्मोगैमी किस में पाया जाता है? तो याद रखिएगा कैस्मोगैमी आपके यूपी कैटेट में भी आया हुआ है पीजी एग्जाम में, और आईसीआर में भी पूछा है। तो कैस्मोगैमी इन फाउंड इन, वहाँ पर जो सही जवाब था वो ओट ऑप्शन दिया हुआ था, बट यहाँ पर जान लीजिए कि कैस्मोगैमी किस में किस में पाया जाता है। तो राइस में, मूंग में और ओट में, इन तीनों में पाया जाता है। स्क्रीनशॉट लेकर के ज़रूर रखिए इसे, ठीक ना। चलेंगे आगे और बात करेंगे हम लोग nursery area require for seedling rice for one hectare field, तो उसके लिए दशमलव एक जीरो हेक्टेयर। और C three pathway found in, C three pathway जो होता है वो किस में पाया जाता है? तो याद रखिएगा जो सी थ्री पैथवे होता है यह राइस में, वीट में, पी में और सोयाबीन में पाया जाता है, और यह बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। भाइयों चलेंगे आगे। Nitrogen fixation in rice field is carried out by which blue green algae, which BGA भी आपसे यहाँ पर कह सकता था, जिसका पूरा नाम होता है ब्लू ग्रीन एल्गी, वो कौन सा है? तो वो हमारा एजोला हो जाएगा, ठीक ना। आगे बात करेंगे the cultivated species of paddy, अर्थात पैडी का कल्टीवेटेड स्पीसीज कौन सा है? तो वो हमारा है ओराइजा सटाइवा। वेराइटी कौन सी है? तो ओराइजा ग्लेबेरिमा, ठीक ना। आगे बात करेंगे sowing of paddy in April May and harvesting in August September is called as. तो मैंने आपको बताया था अप्रैल मई में कौन सा ऑस ऑटमन, जिसे ऑस को ही ऑटमन कहा जाता है और इसे प्री खरीफ पैडी भी कहा जाता है, और यह अप्रैल मई में बोई जाती है और अगस्त से सितंबर में काटी जाती है, याद रखिएगा। आगे बात करेंगे sowing paddy in June July and harvesting in October called as, most important that is called Aman, जिसे खरीफ या फिर अग्नि राइस भी कहा जाता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे sowing paddy in January February and harvesting in April May is called as that is Boro, या जिसे समर राइस या जिसे स्प्रिंग राइस भी कहा जाता है, ठीक ना। आगे चलेंगे और बात करेंगे टिप बर्न ऑफ राइस। तो यह जो टिप बर्न होता है धान का, यह किसके कारण होता है? तो यह O two deficiency and excess of zinc. बिल्कुल चलेंगे नेक्स्ट वन की बात करेंगे SRI denote system of rice intensification, मैंने इसके बारे में आपको बताया ही। आगे बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, for correction of iron chlorosis in rice following spray is recommended.
तो बिल्कुल जो क्लोरोसिस होता है राइस में, उसके लिए हम लोग आयरन को सुधार करने के लिए कौन सा स्प्रे करते हैं? तो एक percent solution of ferrous sulphate. जो फेरस सल्फेट एक परसेंट का सोल्यूशन होता है उसे हम लोग स्प्रे करते हैं किसके लिए? तो correction of iron chlorosis in rice crop. It is most important question for your agri exams. Okay, next one की बात करेंगे, the most important critical stage of rice for irrigation. Rice के इरिगेशन के लिए क्रिटिकल स्टेज कौन सा होता है भाइयों? वो होता है tiller, tillering to flowering stage. Tillering से लेकर के फ्लावरिंग स्टेज तक का जो समय होता है यह मोस्ट क्रिटिकल होता है। किसके लिए? इरिगेशन के लिए। किस फसल के लिए? तो राइस के फसल के लिए, ठीक ना। ठीक है, चलेंगे आगे बात करेंगे aroma in rice is due to presence. जो सुगंध होती है राइस में वह किसकी उपस्थिति के कारण? तो डाई एसिटिल वन प्रोपालिन के कारण। यह एक प्रकार का केमिकल होता है डाई एसिटिल वन प्रोपालिन, तो यह इसी के द्वारा जो एरोमा होता है धान में वो हो जाता है। आगे बात करेंगे weed caused relatively more loss in rice productivity when it is. तो कब यह सबसे अधिक लॉस करेगा? जब डायरेक्ट सीडेड रहेगा, ठीक ना। आगे बात करेंगे mimicry weed of rice, very important question. Mimicry weed of rice कौन सा है? तो वाइल्ड राइस है, जिसे जिस प्रकार से मिमिक्री वीड गेहूं का जो होता है वो फेलरिस माइनर होता है, उसी प्रकार राइस का जो मिमिक्री वीड है वो वाइल्ड राइस होता है। आगे बात करेंगे what is the critical period of crop weed competition for upland rice condition. जो अपलैंड राइस कंडीशन है उसमें कौन सा क्रिटिकल पीरियड होता है क्रॉप वीड कंपटीशन के लिए? तो सही होगा क्या? Entire period of crop growth. जो क्रॉप ग्रोथ का इंटायर पीरियड होता है, समस्त समय होता है, हिंदी में क्या कहा जाएगा भाई समझ लीजिएगा, entire period of crop growth हो जाएगा। आगे बात करेंगे most dominated weed species in rice field. तो राइस के खेत में मोस्ट डोमिनेटेड जो वीड की, अ, स्पीसीज है वो कौन सी है? तो इकिनोकोलोआ, क्या कहा जाता है? इकिनोकोलोआ स्पीसीज जो है यह डोमिनेटेड वीड स्पीसीज है किसके लिए? तो राइस फील्ड के लिए। आगे बात करेंगे what is the critical period of crop weed competition for transplanted rice. It is most important question, that is thirty to forty five D A S. D A S का मतलब डे आफ्टर सोइंग मैंने आपको बताया। Next one very important, common herbicide used in rice crop, तो वह कौन सा है? तो anilofos and butachlor is used commonly herbicide used in rice crop. ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट वन की, in water logged rice field atmospheric nitrogen can be fixed to the soil by.
तो यह होता है B G A blue green algae के द्वारा नाइट्रोजन का फिक्सेशन किया जाता है। Next one, the most prominent and adopted cropping pattern in India, तो यह राइस वीट है, हमने डिस्कशन किया। Irrigation method suitable for low land rice and jute, jute और जो लो लैंड राइस होती है इसके लिए कौन सा इरिगेशन, इरिगेशन मेथड जो होता है वो सुटेबल होता है? तो हमारा फ्लडिंग मेथड होता है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, चलेंगे आगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का। The blast resistant variety of rice, तो ब्लास्ट रेसिस्टेंट वेराइटी राइस की कौन सी है? तुलसी और आई आर चौंसठ जो है यह ब्लास्ट रेसिस्टेंट वेराइटी है, ठीक ना। नेक्स्ट है हमारा the deep water rice are, deep water rice कौन सी है? तो ये पंकज और जलमग्न, इन्हें बिल्कुल अधिक पानी की आवश्यकता होती है, डीप वाटर की आवश्यकता होती है। Rice variety suitable for saline alkaline soil, important रहेगा। तो सैलाइन अल्कलाइन, अ, कंडीशन के लिए जो राइस की सूटेबल वेराइटी है वो कौन सी है? सी एस आर दस, सी एस आर तेरह और सी एस आर सत्ताईस, ठीक ना। आगे बात करेंगे the rice variety which has no seed dormancy, तो कौन सी राइस की वेराइटी है जिसमें कोई भी सीड डॉर्मेंसी नहीं पाई जाती? तो आई आर फिफ्टी ऐसी है जिसमें डॉर्मेंसी नहीं पाया जाता। आगे बात करेंगे hybrid variety of rice is developed by using, very important question. तो हाइब्रिड वेराइटी जो थी वो सबसे पहले किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो चाइना के द्वारा, मैंने आपको बताया भी। और किसके यूज़ के द्वारा? तो जी एम एस, ठीक है, and C G M S, genetic male sterility and cytoplasmic genetic male sterility line के द्वारा डेवलप किया गया था चाइना के द्वारा। First inter varietal cross variety of rice, very important. Inter varietal cross के द्वारा पैदा की गई राइस की कौन सी वेराइटी है? तो दैट इज जया, जो टी एन वन और टी वन फोर्टी वन के क्रॉस से पैदा किया गया है जया को, और यह एक इंटर वेराइटल क्रॉस वेराइटी है राइस की। आगे बात करेंगे the gall midge resistant variety of rice, जो गाल मिज के प्रति रेसिस्टेंट वेराइटी है वो कौन सी है? तो फागुना, सुरेखा एंड सुरक्षा, ये तीनों वेराइटी कैसी हैं? तो रेसिस्टेंट टू गाल मिज, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। चलेंगे आगे, बात करेंगे first rice variety introduced in India, most important question. जो पहली राइस वेराइटी है भारत में इंट्रोड्यूस होने वाली वो कौन सी है? तो आई आर आठ, और यह कब इंट्रोड्यूस हुई? तो उन्नीस सौ छाछठ में इंट्रोड्यूस हुई थी, ठीक है, स्क्रीनशॉट लीजिए।
ठीक है, चलेंगे आगे। फर्स्ट डेवलप्ड राइस वैरायटी कौन सी थी? तो पहली डेवलप की गई राइस की वैरायटी टी एन वन थी, ठीक ना। The world's first high yielding variety dwarf variety of rice has been developed by IRRI. तो ईरी के द्वारा जो हाई यील्डिंग ड्वार्फ वैरायटी जो पहली डेवलप की गई थी वो कौन सी थी? तो वो थी Pusa Basmati. It is most important question for your all agri exams. And next one, oil content in parboiled rice bran. Rice bran जो होता है, राइस ब्रान ऑयल भी होता है जो हार्ट स्ट्रोक के रोगियों के लिए काफ़ी हेल्थफुल होता है, ठीक है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड से लैस होता है राइस ब्रान ऑयल और यह काफ़ी महंगा भी आता है, सामान्य तेलों से बहुत महंगा रहता है। आगे बात करेंगे अगर हम लोग, ठीक ना, जो oil content in parboiled rice होता है यह 20 से 28 परसेंट होता है। भाइयों इसको बहुत ज़रूरी प्रश्न है ये, इसको देखे रहिएगा। Oil content in raw rice bran, जो रॉ राइस ब्रान होता है उसमें कितना तेल पाया जाता है? तो 12 से 18 परसेंट। और वहीं बात करें oil content in de oiled rice bran, तो डी ऑयल्ड राइस ब्रान जो होता है इसमें कितना तेल होता है? तो एक से तीन परसेंट। और ये तीनों आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक ना। आगे बात करेंगे bulk density due to puddling. जो बुल्क डेंसिटी होती है वो पडलिंग के द्वारा क्या होती है? तो वो इंक्रीज कर जाती है। Next one very important question, how much increase bulk density due to puddling, तो कितनी बढ़ जाती है? तो एक दशमलव चार से एक दशमलव सात जी प्रति सीसी बढ़ जाती है। और यह दोनों प्रश्न आपके लिए बेहद खास रहने वाले हैं, ठीक ना। बुल्क डेंसिटी पडलिंग के द्वारा क्या होती है? तो बढ़ती है, कितनी बढ़ती है? तो एक दशमलव चार से एक दशमलव सात ग्राम प्रति सीसी बढ़ जाती है। आगे बात करेंगे how much silica percent content in rice husk, जो भूसी होती है उसमें सिलिका का कितना मात्रा पाया जाता है? तो वो पंद्रह से अट्ठारह परसेंट मात्रा पाया जाता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे harvesting index of rice, very very important question मेरे भाई लोग बहनों, सभी लोग ध्यान से देखो। और बिल्कुल हार्वेस्टिंग इंडेक्स राइस का कितना होता है? तो वो दशमलव चार जीरो होता है। आगे बात करेंगे how much water depth should be at the time of puddling, जो पानी का गहराई होता है वो दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर पानी होना चाहिए, कब? पडलिंग के प्रक्रिया के समय, ठीक ना। आगे बात करेंगे most important question, optimum age for transplanting, जो ऑप्टिमम एज होता है ट्रांसप्लांटिंग का वो कितना होता है? तो याद रखिएगा फोर्थ लीफ स्टेज, अर्थात चार पत्ती जब निकल जाती है हमारे जो नर्सरी होती है तो हम लोग समझ जाते हैं कि अब जो है यह हमारा नर्सरी ट्रांसप्लांटिंग के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है, ठीक ना। आगे बात करेंगे how much nitrogen requirement reduced by using of biological nitrogen, तो जो नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट होता है बायोलॉजिकल नाइट्रोजन को यूज़ करने से कितने मात्रा उसकी घट जाती है? तो 25 से 30 परसेंट नाइट्रोजन। बिल्कुल बात करेंगे नेक्स्ट वन की, How many days short duration varieties, जो शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी होती हैं उन्हें कितने दिन की आवश्यकता होती है for the maturity, that is up to 120 days. बिल्कुल नेक्स्ट वन की बात करेंगे और देखेंगे हम लोग अगला महत्वपूर्ण how many days medium variety, medium duration variety, जो मध्यम अवधि की प्रजातियां हैं उनके लिए कितने समय की आवश्यकता होती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, तो उनके लिए हमारा 120 से 150 दिन के लेंथ की आवश्यकता होती है, ठीक ना। ठीक है, चलेंगे आगे बात करेंगे how many days long duration variety, तो इज़ ग्रेटर देन डेढ़ सौ, तो यह डेढ़ सौ से अधिक दिन की इनकी आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। आगे बात करेंगे गोविंद, गोविंद भोग Tulai Panji variety mainly grown in, जो गोविंद भोग है और तुलाई पंजी वेराइटी है यह मुख्य रूप से कहाँ पर ग्रो करी जाती है, तो यह वेस्ट बंगाल में ग्रो की जाती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे Joha rice is the largest cultivator in, जो जोहा राइस है यह सबसे ज़्यादा कहाँ पर उगाया जाता है, तो जोहा राइस यह सबसे ज़्यादा असम में उगाया जाता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे how many days after sowing rice transplanting in dry land area rabi season, ठीक ना। तो बिल्कुल कितने दिन के बाद जो होता है, how many day after sowing rice transplanting in dry land area, तो जो ड्राई लैंड एरिया के लिए हमें ट्रांसप्लांटिंग करना होता है वो 30 से 35 दिन के बाद, अर्थात बुआई के 30 से 35 दिन के बाद नर्सरी को हम लोग ट्रांसप्लांट करते हैं, अगर उन्हें हमें ड्राई लैंड एरिया या रबी सीजन में ट्रांसप्लांट करना है तो, ठीक ना। आगे बात करेंगे how many days after sowing rice transplanting in kharif, अगर खरीफ के सीजन में है तो हमें कितने दिन के बाद ट्रांसप्लांट करना चाहिए, तो बिल्कुल 21 से 25 दिन सही जवाब हो जाएगा। और चलेंगे आगे हम लोग एवरेज टेम्परेचर, जो धान का फसल होता है उसके लिए एवरेज टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए जो एवरेज टेम्परेचर की आवश्यकता होती है भाइयों वो होता है 21 से 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक ना। आगे बात करेंगे टेम्परेचर फॉर ब्लूमिंग, ब्लूमिंग के लिए कितने तापमान की आवश्यकता होती है, तो 26.5 से 29.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की आवश्यकता होती है ब्लूमिंग प्रोसेस के लिए, ठीक ना। आगे बात करेंगे टेम्परेचर फॉर राइपनिंग स्टेज, जो राइपनिंग स्टेज पहुंचता है हमारा राइस का क्रॉप, तब उस समय कितने टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, तो उस समय 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, ठीक ना। आगे बात करेंगे basmati rice has a flavour caused by which aroma compound, तो जो बासमती राइस होती है उसमें एक प्रकार की सुगंध पाई जाती है और वह किस सुगंधित कंपाउंड के या किस सुगंधित यौगिक के कारण होती है, तो वो होता है टू एसिटाइल वन प्रोपालाइन, ठीक है, इसे पायरोलिन भी कहा जाता है। तो वन एसिटाइल टू एसिटाइल वन पायरोलिन के द्वारा बासमती राइस में सुगंध या एरोमा उत्पन्न होता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे, चलेंगे, देखेंगे, और यह बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। Basmati rice grain contain of aromatic chemical. जो बासमती राइस होता है वो कितने मात्रा में एरोमेटिक केमिकल, केमिकल को वियर किए रहता है? तो बिल्कुल सही होगा क्या, 0.09 ppm। ppm का मतलब होता है पाउंड पर मिलियन। एरोमेटिक केमिकल जो पाया जाता है वो कितना पाया जाता है? तो वो 0.09 पाउंड पर मिलियन पाया जाता है, ठीक ना। बात करेंगे basmati rice has aromatic compound than non basmati rice. जो बासमती राइस है इसमें एरोमेटिक कंपाउंड पाया जाता है, मैंने बताया, देन नॉन बासमती राइस। तो जो नॉन बासमती राइस है उनकी तुलना में बासमती राइस में कितने मात्रा में पाया जाता है? तो 10 से 12 टाइम मोर एरोमेटिक कंपाउंड पाया जाता है बासमती राइस में, ठीक ना। आगे बात करेंगे हम लोग, rice protein is rich in, most important question है भाइयों। जो राइस प्रोटीन है इसमें सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो लाइसिन कितना पाया जाता है? तो 4%, ठीक ना। आगे बात करेंगे how much water consume in produce एक kilogram of rice. Very important question, ICR यह कई बार प्रश्न पूछा हुआ है, इवन यह यूपी कैटेट के शायद पीएचडी वाले एग्जाम में भी आया हुआ है, मे बी मैं पूरा क्लियर नहीं हूँ, लेकिन यह पीजी में पूछा हुआ है। How much water consume to produce एक किलोग्राम राइस। एक किलोग्राम राइस पैदा करने के लिए कितने पानी की आवश्यकता होती है? तो 5000 लीटर पानी की आवश्यकता होती है, याद रखिएगा, ठीक ना। आगे चलेंगे और अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इसका लीजिए, ठीक है। चलेंगे आगे और बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज़ हैं और वो किसके कारण होते हैं, अर्थात उनके पैथोजन के बारे में, ठीक ना। ब्लास्ट जो डिजीज़ होता है जिसे रूटन नेक भी कहा जाता है, या किसके द्वारा होता है? तो यह पायरिकुलेरिया ओराइजी के द्वारा होता है। अगर बीएलबी की बात करें जिसे बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट या बैक्टीरियल लीफ स्ट्रेक भी इसे कहा जाता है, तो यह होता है जेंथोमोनास कंपेस्ट्रिस। वेराइटी कौन सी होती है? तो ओराइजी कोला के द्वारा होता है, ठीक ना। ये सभी प्रश्न आपसे बने हुए हैं। और ब्राउन लीफ स्पॉट किसके द्वारा होता है? तो हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी के द्वारा ब्राउन लीफ स्पॉट हो जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट वन की बात करेंगे, खैरा डिजीज़ किसके कारण होता है? तो खैरा डिजीज़ जिंक डिफिशियंसी के कारण होता है। एंड नेक्स्ट वन जिसे बकानी या फुट रॉट या फ्यूजेरियम ब्लाइट डिजीज़ कहा जाता है, या किसके द्वारा होता है? तो यह जिब्रेला फ्यूजिकोराई के द्वारा होता है। और यह प्रश्न आपसे कई बार एग्जामों में बना हुआ है कि बकानी डिजीज़ जिसे फुट रॉट कहते हैं, जिस, जिसे फ्यूजेरियम ब्लाइट भी कहा जाता है, तो जिब्रेला फ्यूजिकोराई के द्वारा होता है, ठीक ना।
आगे बात करेंगे पैन सुख। पैन सुख जो है यह क्या होता है? तो ड्राई फिजियोलॉजिकल डिजीज़ होता है किसका? Paddy crop का। एक नेक्स्ट है हमारा सीथ ब्लाइट। सीथ ब्लाइट के इसके द्वारा होता है? तो यह राइजोक्टोनिया सोलेनाई के द्वारा होता है। क्या? सीथ ब्लाइट ऑफ राइस, ठीक ना। आगे बात करेंगे भाइयों टुंगरू डिजीज़। टुंगरू डिजीज़ किसके द्वारा होता है? तो यह rice tungro virus caused by G L H, okay, important रहेगा टुंगरू वायरस, ठीक ना। आगे बात करेंगे ग्रेसी स्टंट। ग्रेसी स्टंट किसके द्वारा होता है? तो यह वायरल डिजीज़ है और काज्ड बाई बी पी एच, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा ये। आगे बात करेंगे उबटा डिजीज़, जिसे उब, उडबट्टा डिजीज़ जो होता है यह किसके कारण होता है? तो यह फंजाई है एक, कौन सी? तो इफेलिस ओराइजी। उबटा डिजीज़ जो होता है उडबट्टा जिसे कहा जाता है भाई, क्लियर प्रोनाउंसिएट करिएगा, यह किसके द्वारा होता है? तो यह फंजाई है, कौन सी? इफेलिस ओराइजी के द्वारा होता है, ठीक ना। आगे बात करेंगे उफरा डिजीज़, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाइयों ये। उफरा डिजीज़ किसके द्वारा होता है? तो यह होता है डाइटिलिंकस एंगुस्टस के द्वारा। यह क्या है? डाइटिलिंकस एंगुस्टस, तो यह एक निमेटोड होता है जिसके द्वारा अफरा डिजीज़ हो जाता है, किसका? राइस का, ठीक ना। Mentek disease most important question. Mentek disease किसके द्वारा? तो यह राइस रूट निमेटोड के द्वारा मेंटेक डिजीज़ होता है। एंड स्टेम रॉट की बात करेंगे तो यह किसके द्वारा? स्क्लेरोसियम ओराइजी के द्वारा होता है स्टेम रॉट। और सीथ रॉट की बात करें तो यह किसके द्वारा होता है? तो यह सैरोक्लेडियम ओराइजी के द्वारा सीथ रॉट हो जाता है, ठीक ना। इंपॉर्टेंट है, मैं थोड़ा सा तेज़ चल रहा हूँ, वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है और एक वीडियो में कवर करना है। फॉल्स या ग्रीन स्मट किसके द्वारा होता है? तो अस्टिलेगिनोइडी विरेन के कारण होता है फॉल्स या ग्रीन स्मट, ठीक ना। आगे बात करेंगे हम लोग कौन सा है, तो स्टैग बर्न डिजीज जो होता है राइस का, यह किसके द्वारा होता है? तो यह ट्राइकोकोनिस पैडविकी के द्वारा होता है। कौन सा? स्टैग बर्न डिजीज, ठीक ना। नेक्स्ट वन, बर्न्ट जिसे करनाल स्मट या ब्लैक स्मट कहा जाता है, यह किसके द्वारा होता है? तो यह टिलेचिया कौन सा? तो बैर्सिलियाना के द्वारा होता है बर्न्ट कर्नेल स्मट, ठीक ना। बात करेंगे नेक्स्ट वन की yellow dwarf, very important question है भाइयों। येलो ड्वार्फ डिजीज जो राइस का होता है वो किसके द्वारा होता है? तो यह माइकोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म, जिसे शॉर्ट में एमएलओ कहा जाता है, और यह भी आपसे पूछ लेता है कि एमएलओ का पूरा नाम क्या है, तो याद रखिएगा माइकोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म। तो ये रहा राइस क्रॉप का पूरा समापन। एक भी प्रश्न उम्मीद है कि नहीं छूटा होगा, अगर छूटा है तो आप लोग सुझाव दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और अच्छा लगा है तो अपने भाइयों मित्रों तक शेयर ज़रूर करिएगा, अन्यथा वीडियो मेंबरशिप में चली जाएगी। बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में अगले फसल के बारे में। चलिए मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए Agri Guruji's ए जी टी, और एक बार लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करिएगा। ओके।